आप देख रहे हैं SSI Tube, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। चुनावी बिगुल फुका चुका है। चुनाव आयोग ने सात चरणों में चुनाव होगा। जब देखिएगा तो पूरे देश भर में सात चरणों में चुनाव होने हैं और खास करके बिहार के 40 सीटों पर भी सातों चरण में कह सकते हैं कि मतदान किया जाएगा। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो है पटना साहिब और पाटलिपुत्रा लोकसभा, क्योंकि पटना साहिब और पाटलिपुत्रा लोकसभा का जो चुनाव का जो तारीखें की घोषणा हुई है उसमें से मैं आपको बतला देना चाहता हूं कि पटना साहिब लोकसभा का जो चुनाव है उसमें पड़ रहा है एक जून 2024। जी हाँ, एक जून 2024 को पटना साहिब लोकसभा का चुनाव की मतदान के होने की घोषणा हुई है। साथ में पाटलिपुत्रा, और सबसे खास बात है उस दिन जो पड़ रहा है दिन शनिवार, यानी कि शनिवार को एक एक छः दो हज़ार चौबीस यानी एक जून को पटना साहिब सातवें एवं अंतिम चरण का जो चुनाव होने वाला है उसमें पटना साहिब और पाटलिपुत्रा लोकसभा सीट जो है एक जून को चुनाव का मतदान किया जाएगा। और सबसे खास बात है कि इसके ठीक तीन दिनों बाद मतगणना मतगणना जारी कर दिया जाएगा। ये है चुनाव आयोग का घोषणा, क्योंकि चुनावी बिगुल फुका चुका है और इस बिहार के 40 लोकसभा सीटों में सात चरणों में मतदान किया जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि पटना और पाटलिपुत्रा लोकसभा का मतदान जो है वो एक जून यानी कि दिन शनिवार को तय किया गया है। SSI Tube आप देखते रहिए, लाइक कीजिए। जय हिंद।